हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो पर मैं एक्सप्लेन करने वाला हूँ the boy next door movie को, जो कि साल 2015 में रिलीज हुई थी। ये मूवी एक American erotic psychological thriller movie है। इस मूवी की कहानी में एक 19 साल का लड़का अपने टीचर के पीछे पागल हो जाता है और वो उसे पाने के लिए उसके साथ जबरदस्ती करने का भी कोशिश करता है और यहाँ तक कि वो उसकी प्राइवेट फोटोज को लेकर के उसे ब्लैकमेल भी करता है। और फिर आगे क्या क्या होता है ये हमें आगे वीडियो में पता चलेगा। तो चलिए बिना समय गवाए इस मूवी की एक्सप्लेनेशन को स्टार्ट करते हैं। मूवी के स्टार्ट होते हमें क्लेयर नाम की एक लेडी को दिखाया जाता है। क्लेयर शादीशुदा है और उसका हस्बैंड का नाम गैरेट है। क्लेयर और गैरेट अभी अलग हो गए हैं क्योंकि क्लेयर ने उसे उसके सेक्रेटरी के साथ अफेयर रखते हुए पकड़ लिया था। क्लेयर को गैरेट से एक बेटा भी है जिसका नाम केविन है। क्लेयर एक स्कूल में टीचर का काम करती है और केविन भी इसी स्कूल में पढ़ता है। क्लेयर जिस स्कूल में पढ़ाती है उस स्कूल की वाइस प्रिंसिपल का नाम विकी होता है, जो क्लेयर की बहुत अच्छी दोस्त भी होती है। विकी क्लेयर को सलाह देती है कि अब वो गैरेट को डिवोर्स दे दे। उसी रात को गैरेट क्लेयर के घर आता है क्योंकि आज केविन का बर्थडे था। फिर तीनों साथ बर्थडे सेलिब्रेट करते हैं और फिर गैरेट वहाँ से चला जाता है। अगली सुबह जब क्लेयर अपने कार को गैरेज से निकाल रही होती है तब गैरेज का गेट अटक जाता है। तो यहाँ पर नोआ नाम का एक लड़का आकर क्लेयर की मदद करता है। नोआ एक 19 साल का लड़का होता है। वो क्लेयर के घर के बगल में ही रहने आया था। नोआ के पेरेंट्स एक कार एक्सीडेंट में मारे गए थे और इसीलिए वो अपने अंकल के घर रहने आया था। नोआ के अंकल को भी उसकी जरूरत है क्योंकि वो एक हैंडीकैप है और वो हमेशा व्हीलचेयर पर ही रहते हैं। नोआ को गैराज का गेट ठीक करना आता था और इसलिए वो इस काम को करने के लिए क्लेयर की हेल्प भी करता है। अब जैसे जैसे दिन गुजरते हैं, नोआ और क्लेयर का बेटा केविन के बीच अच्छी दोस्ती होने लगती है और नोआ और क्लेयर के बीच भी अच्छी दोस्ती होने लगती है क्योंकि दोनों को बुक्स पर बहुत ज्यादा इंटरेस्ट होता है। क्लेयर अब अक्सर केविन के घर आने लगता है। अब एक दिन केविन अपने फादर के साथ कैंपिंग पर चला जाता है। अब घर में क्लेयर अकेली होती है। नोआ जब क्लेयर को घर में अकेला देखता है तब वो उसे ले जा करके एक बुक देता है ताकि उससे उसका अच्छा टाइम पास हो सके। रात को जब नोआ अपने कपड़े चेंज कर रहा होता है तब क्लेयर अपने खिड़की से उसे देखती है। नोआ भी उसे ऐसा करते हुए देख लेता है और फिर क्लेयर वहीं पर छुप जाती है। उसी रात को विकी क्लेयर के लिए एक डेट फिक्स करती है और फिर विकी और क्लेयर दोनों डबल डेट पर जाते हैं। विकी ने क्लेयर के लिए डेट इसलिए फिक्स किया था ताकि वो अपने लाइफ में मूव ऑन कर सके, लेकिन ये डेट कुछ ठीक नहीं जाती और क्लेयर फिर वापस घर आ जाती है। रात को जब क्लेयर घर आती है तब नोआ उसे कॉल करके अपने घर बुलाता है क्योंकि वो चिकन लाया था पर उसे चिकन बनाना नहीं आता। फिर क्लेयर उसके घर आती है और फिर वो कुक करती है और दोनों साथ डिनर करने लगते हैं। डिनर के दौरान नोआ क्लेयर के साथ फ्लर्ट करने लगता है और उसके करीब आने की कोशिश करता है। क्लेयर पहले तो उसे रोकती है लेकिन बाद में वो भी इसे एंजॉय करने लगती है और फिर इसके बाद दोनों उसी रात को इंटीमेट होते हैं। अगली सुबह जब क्लेयर सोकर उठती है तब उसे रियलाइज होता है कि उसने कितनी बड़ी गलती कर ली है। वो नोआ से कहती है कि कल जो भी हुआ वो होना नहीं चाहिए था और मैं इससे बहुत ज्यादा रिग्रेट कर रही हूँ। ये सुनकर नोआ को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो दीवार पे एक पंच मारता है। फिर क्लेयर उसे समझाती है और वापस अपने घर चली आती है।
इसके बाद केविन भी अपने फादर के साथ कैंपिंग से वापस आ जाता है। फिर जब क्लेयर अपने घर में अपनी फैमिली के साथ होती है, तब नोआ भी उसके घर आ जाता है। नोआ को यहाँ देखकर वो बहुत डर जाती है, क्योंकि उसे लग रहा था कि कहीं नोआ पिछली रात के बारे में सभी को बता ना दे, लेकिन नोआ ऐसा कुछ भी नहीं करता। फिर अब स्कूल सेशन स्टार्ट हो जाता है। यहाँ क्लेयर को पता चलता है कि नोआ ने भी उसी स्कूल में एडमिशन ले लिया है जिसमें वो पढ़ाती है। दरअसल नोआ का स्कूल में एडमिशन इसलिए हुआ क्योंकि नोआ ने क्लेयर के कंप्यूटर को हैक कर लिया था और फिर छेड़खानी करके उसने अपना एडमिशन यहाँ करवा लिया। अब नोआ क्लेयर को लेकर के ऑब्सेस हो गया था और इसलिए वो उसका पीछा भी करने लगा था। दूसरी ओर नोआ केविन को मैनिपुलेट करके केविन के अंदर उसके फादर के लिए नफरत भर देता है। वो ऐसा इसलिए कर रहा था ताकि वो क्लेयर का डिवोर्स करा सके। रात को फिर गैरेट क्लेयर के घर डिनर के लिए आता है। केविन पूरी तरह से मैनिपुलेट हो चुका था, इसलिए वो अपने डैड से यहाँ पर अच्छे से बात नहीं करता। दूसरे दिन जिम क्लास के दौरान केविन गुस्से में ज्यादा दम लगाता है और फिर उसकी हालत खराब हो जाती है। ये देखकर नोआ बहुत टेंशन में आ जाता है और फिर वो केविन के एपिपेन इंजेक्शन लेकर के उसे केविन को लगाता है और कुछ इस तरह से वो केविन की जान भी बचा लेता है। अगले दिन नोआ क्लेयर के लिए फूल भेजता है। क्लेयर को ये सब कुछ ठीक नहीं लग रहा था और वो इसके बारे में नोआ से जाके डायरेक्ट बात करती है। नोआ यहाँ पर उसकी बात को भी मान लेता है। उसी रात को क्लेयर अपने हस्बैंड के साथ डेट पर जाती है और फिर वापस घर आने पर दोनों किस भी करते हैं। नोआ अपने घर की खिड़की से सब कुछ देख रहा होता है। क्लेयर और उसके हस्बैंड के रिश्ते को ठीक होता देख नोआ को बहुत गुस्सा आता है। अगली सुबह वो क्लेयर से मिलता है और फिर गुस्से में वो उसे बुरा भला बोलने लगता है। फिर केविन भी वहाँ पर आता है तो क्लेयर उससे कहती है कि तुम नोआ से दूर ही रहना, पर केविन अब पूरी तरह से मैनिपुलेट हो चुका था और इसलिए वो अपनी माँ की बात भी नहीं मानता और नोआ के कार में बैठकर स्कूल चला जाता है। स्कूल में कुछ लड़के केविन को बुली करने लगते हैं। ये देख नोआ अपना गुस्सा उस बुली करने वाले लड़कों पर उतारता है और उन्हें बुरी तरह से पीटता है। जब इसकी खबर स्कूल के वाइस प्रेसिडेंट विक्की को होती है तब वो नोआ का पूरा पास्ट रिकॉर्ड चेक करती है तो उसे पता चलता है कि पिछले स्कूल से भी मारपीट की वजह से उसे निकाल दिया गया था। यहाँ पर भी नोआ विक्की से काफी गंदा बर्ताव करता है तो विक्की उसे स्कूल से निकाल देती है। फिर एक बार स्कूल में पार्टी हो रही होती है तो वहीं पर क्लेयर को पता चलता है कि बॉयज वॉशरूम में पानी लीक हो रही है। वो चेक करने के लिए बाथरूम जाती है। वहाँ पर क्लेयर देखती है कि बाथरूम की दीवार पर किसी ने उसको लेकर बहुत गंदा चीज लिखा हुआ है। ये काम किसी और का नहीं बल्कि नोआ का ही होता है। फिर नोआ वहाँ पर आ जाता है और फिर वो वहाँ पर क्लेयर का रेप करने का कोशिश करने लगता है। क्लेयर जैसे तैसे करके खुद को बचाती है और उससे कहती है कि मुझसे और मेरे बेटे केविन से दूर ही रहना, और फिर वो वापस घर चली आती है। अगली सुबह जब क्लेयर अपने क्लास जाती है तब वो देखती है कि पूरे क्लास को नोआ ने अपने और क्लेयर के साथ वाली गंदी पिक्चर से भर दिया है। वहाँ पर बाहर स्टूडेंट्स भी आ जाते हैं। क्लेयर स्टूडेंट को बाहर खड़ा करवा कर जैसे तैसे करके सारे पिक्चर्स को ठिकाने लगाती है। अब स्कूल खत्म होने के बाद केविन को लेने उसके फादर गैरेट अपने स्पोर्ट्स कार को लेकर आते हैं। फिर केविन कार चलाता है। यहाँ पर केविन अपने फादर पर गुस्सा हो जाता है और इसीलिए वो बहुत तेज कार चलाने लगता है। उसके फादर उसे स्लो चलाने को कहते हैं लेकिन वो नहीं सुनता। इसके बाद एकदम से कार की ब्रेक फेल हो जाती है और फिर कार का एक्सीडेंट हो जाता है, पर किस्मत से दोनों बच जाते हैं। फिर जब क्लेयर घर आती है तब वो देखती है कि नोआ भी उसके घर पर है और यहाँ पर केविन और गैरेट भी होता है।
इसके बाद अकेले में नोआ क्लेयर को ब्लैकमेल करता है और कहता है कि मेरे पास हम दोनों की एमएमएस वीडियो है। इसके बाद नोआ क्लेयर को रात में उसके घर आने के लिए बोलता है। क्लेयर के पास कोई और चारा नहीं था, इसलिए वो रात को नोआ के घर जाती है और उसे वो वीडियो डिलीट करने को कहती है। नोआ कहता है कि मैं ये वीडियो तभी डिलीट करूंगा अगर तुम मेरे साथ हमेशा इंटीमेट होगी। पर इन सब से क्लेयर राजी नहीं होती और वो वहाँ से चली जाती है। अगले दिन वो अपने दोस्त विकी को अपने और नोआ के अफेयर के बारे में बताती है और फिर वो बताती है कि नोआ किस तरह से उसे ब्लैकमेल कर रहा है। फिर दोनों मिलकर उस वीडियो को डिलीट करने के लिए एक प्लान बनाते हैं। विकी क्लेयर का जगह ले लेती है और विकी को क्लेयर समझकर नोआ उसका पीछा करने लगता है। इधर क्लेयर नोआ के घर जाती है। नोआ का पूरा रूम क्लेयर की फोटो से भरा पड़ा था, जिसे देख हमें पता चलता है कि नोआ क्लेयर को लेके कितना पागल हो चुका है। इसके बाद क्लेयर अपने उस वीडियो को नोआ के लैपटॉप से डिलीट कर देती है। यहाँ पर नोआ के लैपटॉप में क्लेयर को ब्रेक फेल कैसे करते हैं उसके बारे में एक फाइल मिलती है, जिसे देख वो समझ जाती है कि गैरेट के कार का भी ब्रेक फेल उसी ने किया है और नोआ ने गैरेट और केविन को मारने की भी कोशिश की है। यहाँ पर वो ये भी समझ जाती है कि नोआ ने अपने पेरेंट्स के कार के ब्रेक को फेल किया था और उसी ने अपने पेरेंट्स को मारा है। फिर क्लेयर नोआ के घर से वापस अपने घर आती है और इन सब के बारे में विकी को कॉल करके बताती है। कॉल करते ही नोआ विकी के पीछे मारता है और उसे बेहोश कर देता है। थोड़ी देर बाद नोआ विकी को उसके घर पर ही बांध देता है और फिर वो विकी के फोन से क्लेयर को उसके घर बुलाता है। नोआ कुछ देर बाद विकी के घर आती है। घर पर वो विकी को मरा हुआ पाती है। ये देख वो डर के मारे अपने कार के अंदर चली आती है और वो पुलिस को कॉल करने लगती है, लेकिन ऐन वक्त पर नोआ वहाँ पर आ जाता है और फिर वो उसे रोकता है। क्लेयर उससे कहती है कि मुझे पता है कि तुमने ही अपने पेरेंट्स को मारा है। ये सुनकर नोआ कहता है कि मेरी माँ ने सुसाइड कर लिया था जब उन्हें पता चला कि मेरे फादर का किसी और के साथ अफेयर चल रहा है और इसलिए मैंने अपने फादर के कार को ब्रेक फेल कर दिया ताकि मैं अपनी माँ की मौत का बदला ले सकूं। फिर नोआ क्लेयर को लेकर के बगल के एक बार्न हाउस में जाता है, जहाँ उसने पहले से ही केविन और गैरेट को बांध रखा था। यहाँ पर नोआ क्लेयर से कहता है कि अगर तुम मेरे साथ हमेशा नहीं रहोगी तो मैं इन दोनों को जान से मार दूंगा। इसके बाद नोआ उस पूरे जगह में केरोसिन छिड़कने लगता है। क्लेयर उसे रोकने का कोशिश भी करती है, लेकिन वो नोआ को रोक नहीं पाती। इसके बाद नोआ आग लगा देता है और फिर चारों ओर आग लग जाती है। फिर गैरेट जैसे तैसे करके खुद को छुड़वाता है और फिर वो नोआ पर अटैक कर देता है। इसके बाद नोआ गैरेट की छाती पर गोली मार देता है तो गैरेट दर्द के मारे वहीं पर बेहोश हो जाता है। फिर क्लेयर नोआ की आंख में केविन की एपिपेन इंजेक्शन दे मारती है, जिससे नोआ की आंख फूट जाती है। इसके बाद नोआ अंधाधुंध होकर गोली चलाने लगता है तो क्लेयर लीवर खींचती है और फिर नोआ के ऊपर एक बड़ा सा इंजन गिर जाता है, जिसके कारण उसकी वहीं पर मौत हो जाती है। इसके बाद क्लेयर अपने बेटे और हस्बैंड को लेकर के वहां से निकल जाती है और फिर मूवी यहीं पर एंड हो जाती है। तो अगर आपको इस मूवी के एक्सप्लेनेशन वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर दे और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मैं मिलूंगा आप सभी से एक और नई और एक्साइटिंग वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।